गीता में एक शलोक है यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भवती भारता अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात मानम स्रीजाम में हम इस शलोक का मतलब है भगवान श्री कृष्ण अर्जुन कोई नहीं कह रहे अर्जुन के जरिये पूरी स्रिष्टी को कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जब जब पृत्वी के उपर धर्म को कुछला जाएगा और जब जब अधर्म बहुत जादा हो जाएगा तब तब मैं उत्पन होंगा तब तब मैं अवतार लूँगा एक तरह से भगवान ने मानव जाती को एक बहुत बड़ा भरोसा दिया है कई ऐसे मौके आते हैं मानव इतिहास में जब अधर्म बहुत जादा हो जाता है बहुत जादा हो जाता है और लोगों को लगने लगता है कि सच्चाई से कुछ नहीं होगा, इमानदारी से कुछ नहीं होगा, अधर्म करने से ही होगा, चारो तरफ अधर्म का बोल बाला हो जाता है, आदमी अच्छे लोग उमीद खो बैठते हैं, ऐसे मौकों के लिए भगवान ने इस मानव जाती क को ये भरोसा दिया है कि अगर ऐसा मौका आएगा, तब तब मैं मानव जाती के कल्यान के लिए और मानव जाती को उस परिस्थिती से निकालने के लिए मैं अवतार लूंगा या उत्पन होंगा, ये बहुत बड़ा भरोसा है भगवान का मानव जाती को, आज हमारे देश क के अंदर जो घटित हो रहा है, ये कुछ उसी तरह की परिस्थिती है, चारों तरफ अधर्म का बोल बाला है, चारों तरफ इतना अधर्म हो गया है, चारों तरफ इतना अधर्म का बोल बाला है कि लोगों को लगने लगा है, आपस में चर्चा करने लगे हैं, कि यार अब इमानदारी से कोई फायदा नहीं है अब सच्चाई से कोई फायदा नहीं है सच्चाई के रस्ते पे चलने से कोई फायदा नहीं है और लोग देख रहे हैं इतने बड़े बड़े उनके तो तरक्की हो रही है। Beautiful साल के बाद इस देश के गरीब बच्चों को अच्छी शिक्षा और अच्छे बविशे की उमीद देने वाला मनी सिसोधिया आज जेल के अंदर है। धरम जेल के अंदर है और हमारे देश की बेटियों को मा बहनों को छेड़ने वाला ब्रज भूशन सिंग सत्ता का सत्ता भोगरा है सत्ता का सुख भोगरा है आज इस देश के अंदर महला क्लिनिक बनाने वाला गरीबों को गरीब दवाईयां दिलवाने वाला सतिंदर जेहन जेल के अंदर है और चुन चुन के इस देश के सबसे बड़े कुकर्मी सबसे भरष्टाचारी पता नहीं इतनी लंबी लिस्ट है चुन चुन के चुन चुन के इस देश के सबसे कुकर्मी और सबसे भरष्ट लोगों को अपनी पार्टी में शामिल करा के उन वो सब्ता का सुख भोग रहे हैं इमानदार लोग जेल के अंदर हैं आज इतना ज़़ाधा अधर्म हो गया चारो तरफ इतना धर्म का बोल बाला हो गया है खुले आम MLS को खरीदा जा रहा है हमारे MLS को 25-25 करोड रुपए आफर किये गए MLS को खरीद खरीद के खुले आम सरकारे गिराई जा रही है करनाटक में MLS खरीदे गए गोआ में MLS खरीदे गए माराश्टर में MLS खरीदे गए नौर्थ इस्ट के अंदर ML खरीदे गए, उत्राखंड में ML, खुले आम ML खरीदे जा रहे हैं, करोडो करोडो रुपए के काले धन्से ML खरीदे जा रहे हैं, सरकारे खुले आम गिराई जा रही हैं लोगों का विश्वास खतम होता जा रहा है धरम से, चारों तरफ इतना धरम का बोलबाला हो गया है और यह जो चंडिगड में हुआ है, चंडिगड के अंदर इनके अधिकारी ने वोट में गड़बड करके भारी भहुमत से जीतने वाले व्यक्ति को हरा दिया और हारने वाले व्यक्ति को जिता दिया, पाकिस्तान में भी तो यह हुआ, पाकिस्तान के अंदर भी तो रावल पिंडी के उस इलेक्शन कमिशनर की आत्मा जाग गई, जिसने आके कहा कि हमने भारी भहुमत से उन लोगों को हरा दिया, जो भारी भहुमत से जीत रहे थे, उनको जिता दिया जो हार रहे थे तो इन लोगों ने हमारे देश को पाकिस्तान बना दिया 75 साल के अंदर 75 साल के अंदर जो इस देश ने अचीव किया था हासिल किया था तड़ी महनत से इस देश के 140 करोड़ लोगों ने महनत करके इस देश के अंदर हासिल किया था और एक जटके के अंदर इन लोगों ने सब कुछ खातम कर दिया आज चुनाव जीतने के लिए इनको जो मर्जी करना पड़े करेंगे एवियम में धांदली करनी पड़े करेंगे एडी पीछे लगानी पड़े लगाएंगे सरकारे गिनाने के लिए जो मर्जी करना पड़े करेंगे आज सारे विपक्ष के नेताओं को एक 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 करके ये जेल में डालते जा रहे है चुनाव तो लड़ने के लिए कोई बचे गाई नी आज इन्होंने अभी थोड़े दिन पहले कॉंग्रेस पार्टी का एकाउंट फ्रीज कर दिया अब चारों तरफ चर्चा है आगला आम आदमी पार्टी का एकाउंट फ्रीज करने जा रहे है खुले आम कह रहे हैं हम तो 370 सीट लड़ जीत रहे हैं 370 सीट हमारे पास मशीन हैं मशीन से 370 सीट हैं आ रही हैं हमारे जिस दिन इस देश के अंदर लोगों की जरूरत ना पड़े जनतंतर के अंदर वोटों की जरूरत ना पड़े देश ही नहीं बचेगा तो लोग देख रहे हैं इतने बड़े स्थर के उपर अधर्मी अधर्म हो गया इतने बड़े स्थर के उपर अधर्मी अधर्म हो गया है जो इस देश के अंदर विपक्ष की सरकारें काम करना चाहते हैं उनको काम नहीं करने देते इससे बड़ा धर्म क्या होगा कि गरीबों की दवाईयां रोक दी गई, अस्पतालों के अंदर गरीबों की दवाईयां रोक दी गई, गरीबों की टेस्ट रोक दी गई, गरीबों को मरने के लिए सडकों के उपर बेहाल छोड़ दिया गया, इससे बड़ा धर्म क्या होगा कि महला क्लिनिक के अंदर जहां गरीब जाके अपना इलाज कराता है वहां की बिजली रोक दी गई वहां के डक्टरों की तंखा रोक दी गई वहां पे काम करने वाले नर्सों और कंपाउंडरों की तंखा रोक दी गई वहां के टेस्ट रोक दी गई इससे बड़ा हमारे हिं रिदू धरम में कहा गया कि पनी पिलाने का धरम होता है इन लोगों ने तो दिल्ली का पानी भी रोक लिए उसमें भी इन्होंने कसर ने जो तो लोग देख रहे हैं जितनी सरकारे हैं पंजाब के अंदर हम जितने काम करने की कोशिश करते हैं पंजाब बगवान की दूआ से फुल स्टेट है उतना यह नहीं कर पाते हैं वहाँ भी इन्होंने हस्तक शेफ करने में कोई कसर जितनी अपोजिशन ही तमिन नाडू के ले लो केरला की ले लो करनाटक की ले लो हर जगे यह लोग अपना टांग अड़ाते हैं काम नहीं करने देते लोग आज हमारे किसान दिल्ली आना चाहरे हैं बताओ क्या कसूरे जी दिल्ली तो कोई भी आ सकता है दिल्ली तो देश की राजधानी है उनके पास कोई हथिया पार निये कुछ निया आने दो दिल्ली में, हमने भी तो राम लिला मैदान में अंदोलन किया था, राम लिला मैदान दे दो बैठ जाएंगे बिचारे, अपना अधिका, अपनी आवाज उठाने का तो सब को अधिकार है, आर्टिकल 19 के अंदर संविधान के, किसानों को निय जाने देतें, न उनकी Girls का दाम, वो क्या मंग रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम जो फसल पैदा करते हैं, हमें अपनी फसलों का पूरा दाम मिनना चाये। बिल्कुल मिनना चाये। फसलों का दाम भी नहिंए प्रोटेस्ट भी नहीं करने देंगे। आ जिस देश का युव एक के बाद एक जुगियां तोड़ी जा रही है तो खुलेयाम इतना अधर्म हो गया खुलेयाम इतना चारुतरफ इतना जादा अधर्म हो गया कि अब भगवान ने तैक कि मुझे अव्दार लेना पड़ेगा समय आ गया है जब मुझे उत्पन होना पड़ेगा और पिछले मुझे हस्तक शेप करना पड़ेगा और पिछले कुछ दिनों की घटनाएं ये दिखाती हैं कि भगवान ने सीधे तोर पे हस्तक शेप करने की और उत्पन होने का निरने ले लिया है 30 जन्वरी को चंडिगड में मेयर का चुनाव हुआ सुबह वोटिंग पढ़ी वोटिंग पढ़ने के बाद एक प्रिजाइडिंग आफिसर था पीठा सीन अधिकारी अनिल मसी इन्ही का आदमी था अनिल मसी तो महुरा है पीछे तो वो है उनिका आदमी था उस दिन इन लोगों ने तै किया कि आज उस हॉल के अंदर द्रोपदी का चीर हरन करेंगे उन लोगों ने इन कौर्वों ने तै कि आज हम जनतंत्र का भार के जनतंत्र का चीर हरन करेंगे पूरी प्लानिंग करके आए थे उसने तेह किया कि मैं असली वोटों के उपर उनको ठपे मार मार के डिफेस करकर के उनको इन्वैलिड घोशित कर दूँगा और हारे वे को जिता दूँगा अब वहाँ पे श्री कृष्ण जी पहुंच गए द्रोपदी का चीरहरन रोकने के लिए उस कमरे में दिख सारे चिला रहे हैं कैमरे आफ करो कैमरे आफ करो कैमरे आफ क्यों नहीं हुए श्री कृष्ण जी महां मौजूद थे उन्होंने कैमरे आफ करे इन्होंने पूरी कोशिश करी इन्होंने पूरी कोशिश करी कैमरे आफ करने की उस दिन कैमरे आफ नहीं हुए ये कोई संयोग पूरनी हैं यह उपर वाले का इशारा है उपर वाले का इतनी बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी जो पूरे दुनिया के अंदर हम तो सबसे बड़ी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी को पांच मिनट के अंदर भगवान ने पूरे देश के सामने बे लकाब कर दिय जो लोग द्रोपदी का चीर हरन करने आये थे जो लोग भारती जन्तंत्र का चीर हरन करने आये थे भगवान श्री कृष्णन ने उनको पूरे देश के सामने। और अध्यक्ष्मा अधे उसके बाद के जो घटनाकरम है जिस तरह से सुप्रीम कोट के अंदर ये मामला चला हम लोग अदालतों को मंदिर के तरह मानते हैं नियाए देना भगवान का काम है नियाए भगवान देता है इसलिए जज़ को भगवान का जब जज़ अपनी कुर्सी पे बैठके फैसले सुनाता है तो कहा जाता है कि एक तरह से भगवान फैसला सुना रहा है लेकिन कल जो कुछ सुप्रीम कोट के अंदर घटा वो से कुछ ज़ादा ही बड़ा था ऐसे लगा जैसे उस सुप्रीम कोट के अंदर भी कही ना कही श्री कृष्ण मौजूद है ऐसे लगा जैसे वहाँ सुप्रीम कोट के अंदर भी भगवान मौजूद थे ऐसे लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के अंदर भगवान बोल रहे थे ऐसे लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जुबान के अंदर भगवान बैठे वे थे बगवान उनके जरीयो बोल तो यह जो कल पूरा घट्ना करम हुआ वो यह दिखाता है कि अब हम सबसे पहले तो सुप्रीम को्ड का बहुत-बहुत शुक्रिया इस सदन के माध्यम से इस त। हम इस सदन के माध्यम से सुप्रियम कोड का शुक्रियादा करना चाहते हैं उस पूरी बेंच का शुक्रियादा करना चाहते हैं खासकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का शुक्रियादा करना चाहते हैं इतने कठिन समय के अंदर हमारे देश को जन्तांतर को बचाने का काम कीया। अज पूरे देश के सामने भगوान ने बे-नकाब करके एक साफ-साफ मेसेच दे दिया भगवान ने। बी-जे पी चुनाव जीतती नहीं है। बीजे पी चुनाव छोरी करती है। पूरे देश के सामने, सब ने वीडियो देखा है, सब ने किस तरह से सुप्रियों कोट का आदेश सुना है, सब ने पूरे पिछले एक महीने के घटना करम ने पूरे देश के सामने इस पार्टी का चीर हरन करके छोड़ दिया कि बीजेपी चुनाव जीतती नहीं है, बीजे से चुनाव ने पूरे देश के अंदर सारे देश को हिला दिया, कुछ ना कुछ तो भगवान बताने की कोशिश कर रहे हैं, संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं, तो भगवान का संदेश है, मैं आ गया हूँ, बीजेपी पाप कर रही है